स्वागत है दोस्तों आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि आप अपने मोबाइल से या अपने सिस्टम से घर बैठे अगर आप बिहार के निवासी हैं तो आप अपने आय को कैसे ऑनलाइन कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, बेसिकली आज का हमारा जो वीडियो होगा वो इसी के ऊपर ही होगा। तो हमारे चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा देखिएगा कि आप कैसे घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से और या फिर अपने सिस्टम से कम्प्लीटली दस दिनों के अंदर अंदर अपने आय को बना सकते हैं और आपका आय आ जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों उसके लिए आपको सबसे पहले आप जो भी ब्राउज़र वगैरह का यूज करते हैं उसके ऊपर आपको जाना है और सिंपली क्लिक करना है यहाँ पे R T P S R T P S लिख करके दोस्तों आपको सर्च करना है, ठीक है। जब यहाँ पे दोस्तों आप R T P S search करेंगे तो आपको पहले ही यहाँ पर आ गया होगा कि ये बिहार आर टी पी एस, ठीक है। इसके ऊपर दोस्तों क्या करना है कि आपको यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। ये देखिए दोस्तों, जब दोस्तों आप इसको ओपन कीजिएगा तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप जब यहाँ पे आइएगा तो यहाँ पे साइड में आप देख रहे होंगे इधर ये जो आपका हिस्ट्री वगैरह दिया हुआ है होम के हाँ नीचे, यहाँ पे दोस्तों आपको दिया है ऑनलाइन, दूसरे नंबर पे है ऑनलाइन माध्यम से स्वयं प्रमाण पत्र करने के लिए आवेदन, ठीक है। तो यहाँ से आप इस पर क्लिक कर लीजिएगा। ये देखिए दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे मेरे स्क्रीन के ऊपर ये ओपन हो गया है, ठीक है। अब आप दोस्तों अगर सिस्टम से कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, और अगर आप आ, फ़ोन फ़ोन से कर रहे हैं तो आप क्या करेंगे कि यहाँ से आप इसको डेस्कटॉप मोड पे इनेबल कर लेंगे। तो मैं इसको डेस्कटॉप मोड पे इनेबल कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये दोस्तों हो गया, देखिए मेरा इस तरह का कुछ इंटरफेस हमको देखने को मिला। अब दोस्तों हम इसको स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे। जब हम नीचे आएंगे तो आप यहाँ पे देख रहे होंगे ऑनलाइन आवेदन दे। यहाँ पे दोस्तों पहले नंबर पे है, आप देख रहे होंगे सामान्य प्रशासन विभाग की आवासीय जाति एवं aay praman patra की सेवाएं, ठीक है। तो यहाँ से दोस्तों क्या करना है आपको कि सिंपली यहाँ पे क्लिक कर लेना है। जब दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक कर लीजिएगा तो आपको यहाँ पे दिखाई दे देगा कि आवासीय प्रमाण पत्र का निर्गमन, जाति प्रमाण पत्र का निर्गमन, aay praman patra का निर्गमन तीसरे नंबर पे है। दोस्तों आवासीय प्रमाण पत्र का निर्गमन पे हमारी ऑलरेडी वीडियो आ चुकी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से जा कर के उसको देख सकते हैं, ठीक है, कि आप कैसे फ़ोन से या फिर अपने सिस्टम से हाँ, अपना निवास बना सकते हैं। तो दोस्तों आज हम आय की बात कर रहे हैं तो हम इस पर क्लिक कर लेना है आपको।
जब आप दोस्तों यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे राजस्व अधिकारी स्तर पे, अनुमंडल पदाधिकारी स्तर पे और जिला पदाधिकारी के स्तर पर बन रहा है, ठीक है। दोस्तों सबसे बड़ा प्रॉब्लम अभी के डेट में ये चल रहा है कि लोगों को ये समझ में नहीं आ रहा है कि बीडीओ लेवल इसमें नहीं दिया है, यानी अंचलाधिकारी के लेवल पे नहीं दिया है, तो हम कैसे बनाएंगे। तो दोस्तों जो राजस्व अधिकारी है आपका, ये बीडीओ लेवल पे ही काम कर रहा है। तो अगर आपका ये अगर बीडीओ लेवल की वजह से नहीं बन पा रहा है तो कोई बात नहीं, आप यहाँ पे राजस्व अधिकारी के स्तर पर ही बनाएंगे, ये आपका बीडीओ से ब्लॉक से ही बनेगा, ठीक है। तो इसमें टेंशन वाली कोई बात नहीं है, आप राजस्व अधिकारी स्तर पर क्लिक कर देंगे। देखिए दोस्तों जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इंटरफेस देखने को मिलेगा। देखिए अब ये लॉगिन हो रहा है, हाँ तो देखिए कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब दोस्तों बता दूं कि आपको इस फॉर्म को फिलअप कैसे करना है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आप अपने लिंग जो भी है आपका मेल है, अगर फीमेल है, थर्ड जेंडर है, जो भी है आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आप अपने श्री, श्रीमती या फिर कुछ नहीं जो भी है अपने यहाँ से लगा सकते हैं आप, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नेम ऑफ एप्लीकेंट, मतलब जो नाम है वो डालना है आपके हिंदी और इंग्लिश दोनों में, ठीक है। वहाँ उसके नीचे दोस्तों नेम ऑफ फादर, यहाँ पे अपने पिताजी का नाम डालना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ये मैंडेटरी है, इसको भरना ही भरना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अपने पिताजी का नाम डाल देना है। फिर उसके नीचे दोस्तों अपने माता का नाम हिंदी और इंग्लिश दोनों में डालना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों क्या करना है आपको कि पति का नाम, अगर औरत हैं आप तो अपने पति हस्बैंड का नाम यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों एक वैलिड मोबाइल नंबर जो चालू हो उसको यहाँ पे डाल देना है, कोई ओटीपी वगैरह नहीं जाएगा, केवल आपको मोबाइल नंबर डाल देना है, ठीक है। उसके बाद आवेदक का ईमेल, अगर आपके पास ईमेल है तो डाल दीजिएगा। ईमेल डालने से आपको ये फ़ायदा हुआ कि आपका जैसे ही ये आय बन जाता है आपके ईमेल के ऊपर आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपका पता, अब यहाँ से आपको सिंपली जो भी आप स्टेट से हैं आप उसको स्टेट का बिहार से ही होंगे स्पेशली, तो बिहार के लिए ही बनेगा, ठीक है। उसके बाद अपने डिस्ट्रिक्ट को आपको चूज कर लेना है, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है। उसके बाद दोस्तों आपका जो सब डिवीज़न है उसको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपका इसमें से ब्लॉक कौन सा है उसको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अब आपको चूज करना है कि आपका जो स्थानीय निकाय या प्रकार, मतलब टाइप ऑफ लोकल बॉडी कैसा है, मतलब आप ग्राम पंचायत में आते हैं, अगर आप नगर निगम में आते हैं, अगर आप नगर परिषद में आते हैं, अगर आप नगर पंचायत में आते हैं, तो ये सब आपको चूज कर लेना। अगर ग्राम पंचायत है तो ग्राम पंचायत पे क्लिक करेंगे, नगर निगम है तो नगर निगम पे क्लिक करेंगे, नगर परिषद है तो नगर परिषद पे क्लिक करेंगे, और नगर पंचायत है तो नगर पंचायत पे क्लिक करेंगे, ठीक है दोस्तों। उसके बाद वार्ड संख्या, अगर वार्ड संख्या पता है तो भी ठीक है, नहीं पता है तो ये कोई ज़रूरी नहीं है फिलअप करना, ठीक है।
उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे चूज कर लेना है कि आपका नगर पंचायत कौन सा है, ठीक है। तो यहाँ पे चूज कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों आपका गांव या फिर मोहल्ले का नाम जो होगा यहाँ पे आप डाल देंगे। उसके बाद दोस्तों आपके पोस्ट ऑफिस का जो नाम होगा वो भी यहाँ पे आप फिलअप कर देंगे। उसके बाद आपका दोस्तों जो थाना होगा उसको भी आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो जो भी थाना है आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अपना एक हाँ, पिन कोड डाल देना है, आपके पास पिन कोड है तो उसको फिलअप कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप एक फ़ोटो अपना चूज करेंगे और यहाँ पे डाल देंगे, ठीक है। अगर आपके पास आधार कार्ड है तो यहाँ पर डाल सकते हैं और नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद दोस्तों अब आगे क्या करना है हमको, तो यहाँ से आप अपने प्रोफेशन को चूज कर लीजिएगा कि आप स्टूडेंट हैं, सरकारी सेवा है, निजी व्यापार है, किसान है, गृहिणी है या अदर। आप इनमें से जो भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उसको आपको चूज कर लेना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर डाल देना है आवेदन का उद्देश्य, आपका क्या उद्देश्य है आवेदन करने का, ठीक है। अब यहाँ पर डाल देना है आपका आय, इनकम फ्रॉम गवर्नमेंट सर्विसेज कितना है, एग्रीकल्चर से कितना है, व्यवसायिक आय से, मतलब जिससे आपका इनकम है उसको डाल देना है, ठीक है। उसके बाद में आपका कुल वार्षिक आय कितना होता है, तो दोस्तों मैंडेटरी अगर आप कुछ नहीं करते हैं तो पचास हज़ार तक ही रखिएगा, और अगर ज़्यादा से ज़्यादा आप एक लाख करना चाहते हैं जितना होगा आप यहाँ पे डाल दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों कुछ नहीं करना, आपको कैप्चा डालना है और कैप्चा डाल के ऊपर प्रोसीड कर देना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों क्या होगा, जब दोस्तों आपका वो फॉर्म पूरी तरह से फिलअप हो जाएगा तो कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा, ठीक है। जैसा कि आप देख सकते हैं मेरा स्क्रीन के ऊपर ये पूरा फिलअप हो चुका है। तो अब यहाँ पे आपको क्या करना है दोस्तों कि यहाँ पे अटैच एनेक्सर का ऑप्शन आ रहा है, इसके ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। जैसे ही दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ये मांग रहा है आपसे कि जो भी आप अपना एक प्रूफ के लिए देना चाहते हैं डॉक्यूमेंट वो आप यहाँ से दे सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन है जिसमें से आप चूज कर सकते हैं, जैसे कि मतदाता पहचान पत्र है, आधार कार्ड है, मनरेगा जॉब कार्ड है, ड्राइविंग लाइसेंस है, पैन कार्ड है, पासपोर्ट है, सर्विस पहचान पत्र है यदि सर्विस करते हैं आप तो, पासबुक का फ़ोटो है, स्मार्ट कार्ड है, स्वास्थ्य बीमा स्मार्ट कार्ड है, पेंशन दस्तावेज है, सरकारी पहचान पत्र है। इनमें से आपके पास जो भी डॉक्यूमेंट है आप उसको अपलोड यहाँ पे कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पे आधार कार्ड को चूज कर ले रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा होगा चूज फाइल, तो यहाँ से आपको एक फाइल चूज कर लेना है, ठीक है। कहाँ है आपका आधार कार्ड, तो यहाँ से चूज कर लेना है। तो दोस्तों आप देख रहे हो कि मैंने चूज किया तो यहाँ पे मेरा दिखाई दे रहा है कि इमेज इतना इतना आपका चूज हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ से आपको सिंपली सेव एनेक्सर पे क्लिक कर देना है। देखिए दोस्तों मैंने कर दिया तो कुछ प्रोसेस हो रहा है और आप देख सकते हैं कि आप मेरा यहाँ पे आ गया कि आपका जो एनेक्सर है आधार कार्ड यहाँ पे दस्तावेज आपका अपलोड हो गया है, ठीक है। आधार कार्ड यहाँ पे आप दिखाई दे रहे होंगे, जो भी आप डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे यहाँ पे दिखाई दे देगा आपके एप्लीकेशन में, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगर आप यहाँ पे एक बार सारा चीज़ फिल कर देते हैं तो आपको दोबारा एडिट करने का मौका नहीं मिलता, इसलिए जो भी भरिएगा ध्यान से भरिएगा और यहाँ पे सबमिट के बटन पे क्लिक कर दीजिएगा।
तो दोस्तों जैसे ही आप सबमिट के बटन पर क्लिक करते हैं, उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा फॉर्म जो है पूरी तरह से फिलअप हो चुका है, ऑनलाइन हो चुका है। और यहाँ पे आपका सारे ऑप्शंस वगैरह जितने भी मैंने फिलअप किए थे सारे चीज़ हो चुके हैं और 10 दिन के अंदर अंदर मेरा ये बनकर मिल जाएगा, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सेवा प्रदान करने की जो तिथि है वो 10 कार्य दिवस है, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया है और वीडियो पसंद आया तो चैट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और दोस्तों अगर आप Domicile या फिर निवास सर्टिफिकेट अपना बनाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दी हुई है, पहले से वीडियो बन चुकी है, आप जाकर के वहाँ से देख सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।